हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Suresh Kumar Sharma, एक बार फिर से बहुत स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल पर। आज के इस वीडियो में हमको आपको बताने वाले हैं कि किस तरीके से आप LIC of India की वेबसाइट पर जाकर अपना एक खुद का अकाउंट बना सकते हैं और आपकी जितनी भी सारी lic में की हुई पॉलिसियां हैं वो सारी की सारी पॉलिसियां उस अकाउंट के अंदर आप ऐड कर सकते हैं। और ऐड करने के बाद आप हर एक पॉलिसी का सारा का सारा स्टेटस, उसका पूरी की पूरी जानकारी अपने उस अकाउंट के अंदर ही हासिल कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में आपको यही बताने वाले हैं किस तरीके से आप lic में अपना Ragisteretion कर कर अपना खुद का एक अकाउंट बना सकते हैं। बहुत ही सिंपल तरीके से आपको बताने वाले हैं। बहुत से लोगों को ये प्रॉब्लम आती है उसमें अकाउंट बनाते समय अपना पासवर्ड क्रिएट करने में, तो हम पूरा डिटेल के साथ आपको ए टू जेड बताएंगे किस तरीके से अपना अकाउंट क्रिएट करना है। बहुत ही आसान सिंपल तरीके से आप कुछ ही सेकंडों में अपना LIC of India में अपना एक अकाउंट बना सकते हैं और उसमें Ragisteretion कर सकते हैं और अपनी अब सारी की सारी पॉलिसीज़, अपनी वाइफ की, अपने बच्चों की पॉलिसीज़ भी उसके अंदर ऐड कर कर उनकी सारी की सारी जानकारी आप हासिल कर सकते हैं। तो पूरी जानकारी के लिए देखते रहिएगा इस वीडियो को आखिर तक। इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा क्योंकि इस वीडियो के आखिर में हम इस वीडियो से रिलेटेड बहुत ज़रूरी जानकारी आपको देने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा उस जानकारी के लिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस वीडियो के लिए, Ragisteretion करने के लिए आपके लिए वो जानकारी। लेकिन आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड वाले सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पर। आपका कोई सुझाव हो तो हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। तो आइए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। जानते हैं किस तरीके से हम lic में Ragisteretion कर कर अपना अकाउंट बनाकर अपनी अपनी वाइफ की, अपने बच्चों की पॉलिसी उसके अंदर ऐड कर सकते हैं और उसकी सारी की सारी जानकारी वहाँ पर हासिल कर सकते हैं। तो फ्रेंड वीडियो को पूरा वॉच करिएगा, कहीं पर भी स्किप मत करिएगा, नहीं तो आपको Ragisteretion करने में LIC of India में अपना अकाउंट बनाने में प्रॉब्लम हो सकती है यदि आप वीडियो को कहीं पर भी स्किप करते हैं। और वीडियो को आखिर में ज़रूर वॉच करिएगा क्योंकि इस वीडियो के आखिर में इस वीडियो से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी आपको दी हुई है जिसके बिना ये अकाउंट क्रिएट करना असंभव है। तो चलिए अब LIC of India की वेबसाइट पर जाकर हमें अपना एक Ragisteretion करना है और अपना अकाउंट बनाना है। तो स्टेप बाय स्टेप शुरू से आखिर तक आपको पूरा डिटेल के साथ बताते हैं किस तरीके से आप अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, वो भी कुछ ही सेकंड में आपका अकाउंट यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। तो सबसे पहले आपने अपना जो भी ब्राउज़र यूज कर रहे हैं, आप मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप या कंप्यूटर जिसमें भी चला रहे हैं, उसमें अपना ब्राउज़र ओपन कर लीजिए और ब्राउज़र में आप गूगल ओपन कर लीजिए। गूगल के अपने सर्च बॉक्स में टाइप करना है LIC of India. LIC of India लिखकर सर्च कर दीजिए। जैसे ही आप इसे सर्च करेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे ऊपर ही आपकी LIC of India की वेबसाइट आ जाती है। इस पर क्लिक कर कर इस वेबसाइट को ओपन कर लेंगे। तो यहाँ पर LIC of India की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाती है। अब यहाँ थोड़ा सा नीचे आएंगे, आपको दिखा देते हैं।
तो यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है कस्टमर पोर्टल का, इस पर क्लिक कर देंगे। तो चलिए कस्टमर पोर्टल पर थर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। तो अब यहाँ पर हमारे सामने इसका नेक्स्ट पेज ओपन हो गया। थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कर कर नीचे आ जाएंगे। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं राइट साइड में, न्यू यूजर का और रजिस्टर्ड यूजर का। यदि आपने पहले से रजिस्ट्रेशन कभी किया हुआ है तो आप रजिस्टर्ड यूजर पर क्लिक करके सिंपल इसमें यूजर नेम पासवर्ड डालकर लॉगिन कर लेंगे। लेकिन हमने इसमें कोई रजिस्ट्रेशन अभी नहीं किया हुआ है, न्यू यूजर है, हम पहली बार इस पर आए हैं और अपना अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं, तो उसके लिए हम न्यू यूजर पर क्लिक करेंगे। तो चलिए न्यू यूजर पर क्लिक कर देते हैं। तो फ्रेंड न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करते ही हमारे सामने कुछ इस तरीके से इसका नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं कुछ आपको यहाँ पर फॉर्म दिखाई दे रहा है जिसमें कुछ यहाँ पर ऑप्शन है policy number, instalment premium without tax, date of birth, male gender और कंट्री कोड के साथ आपका mobile number, email, PAN number और पासपोर्ट नंबर, और उसके बाद आपने कंफर्म करना है और उसके बाद प्रोसीड करना है। तो इस फॉर्म को आपने पूरा पूरा ध्यान से सही सही भरना है। अब आप अपनी किसी भी पॉलिसी का जो नंबर है उस पॉलिसी का नंबर आप निकाल कर अपने पास रख लीजिए। और यहाँ पर राइट साइड में आप, आपको ये रेड कलर में लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, इसमें लिखा है कि जहाँ जहाँ भी जिस ऑप्शन के आगे स्टार लगा हुआ है उस ऑप्श-, उसको पूरा का पूरा भरना, सही सही भरना ज़रूरी है। हालांकि जिसमें, जिसके आगे स्टार नहीं लगा है, जैसे कि पेन के आगे स्टार नहीं लगा है, पासपोर्ट नंबर के आगे स्टार नहीं लगा है, तो आप इसे खाली छोड़ सकते हैं। लेकिन जिस इसके आगे स्टार लगा हुआ है उस ऑप्शन को आपने पूरा भरना है। तो अपना पॉलिसी नंबर निकाल लीजिए और पॉलिसी नंबर यहाँ पर आपने भर देना है। चलिए यहाँ पर अपना पॉलिसी नंबर डाल देते हैं। तो पॉलिसी नंबर पर क्लिक कर कर अपना पॉलिसी नंबर डाल देंगे three three four nine one five zero three six. यहाँ पर पॉलिसी नंबर में अपना पॉलिसी नंबर डाल दीजिए और एक बार कंफर्म करके चेक कर लीजिए उसको कि आपने जो डाला है बिल्कुल सही है या नहीं। उसके बाद आपने नेक्स्ट वाले में डालना है इंस्टॉलमेंट प्रीमियम, वो भी बिना टैक्स, बिना टैक्स के। यानी कि अगर आपकी जो भी प्रीमियम जाता है उसके साथ जितना भी आपका जीएसटी वगैरह या कोई भी किसी भी तरीके का कोई भी टैक्स उसके साथ लगता है तो उस टैक्स को आपने इसमें नहीं भरना है। आपने केवल अपना प्रीमियम यहाँ पर भरना है, जितना भी आपका यहाँ पे प्रीमियम जाता है, तीन महीने का, छः महीने का या साल का, वो प्रीमियम आपने यहाँ पर भर देना है। तो चलिए यहाँ से हम प्रीमियम भर देते हैं। प्रीमियम भरने के बाद आपने नीचे आ जाना नेक्स्ट ऑप्शन पर, ये है डेट ऑफ बर्थ का। डेट ऑफ बर्थ में आपने ध्यान रखना है कि पहले आपने डेट भरनी है, दिन भरना है, उसके बाद मंथ भरना है, महीना, उसके बाद आपने साल भरना है, वो भी पूरा सन लगाकर, जैसे कि उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ नब्बे, टू थाउजेंड, तो पूरा आपने यहाँ पर साल भरना है। तो पहले डेट डाल दीजिए इसमें। तो चलिए यहाँ पर डेट डाल देते हैं ट्वेल्थ इलेवन nineteen ninety. तो यहाँ पर आपने डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है और आपने चेक कर लेना है कि आपने जो डेट ऑफ बर्थ डाली है उसके साथ पहले आपने दिन डालना है, फिर स्लैश, फिर मंथ डालना है, फिर स्लैश, फिर सन डालना है। उसके बाद आपका जो भी जेंडर है, फीमेल है तो फीमेल कर दीजिए और मेल है तो मेल यहाँ पर टिक लगा दीजिए। उसके बाद आपने कंट्री कोड यहाँ पे पहले से ही आपका इंडिया का सिलेक्ट होगा प्लस नाइन्टी वन। उसके बाद आपने अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर कर देना है। तो जो भी आपका मोबाइल नंबर है यहाँ पर एंटर कर दीजिए। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद नीचे यहाँ पर ईमेल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। आपने ईमेल अपना बिल्कुल सही सही भरना है। जो भी आपका ईमेल अभी एक्टिव है उस ईमेल को ही आपने यहाँ पर एंटर करना है। अगर आपके पास ईमेल अभी नहीं है तो उस ईमेल को यहाँ पर मत भरिए क्योंकि उस पर अभी लिंक आने वाला है। तो यहाँ पर वही ईमेल भरिए जो आपके पास अभी अवेलेबल है। तो यहाँ पर चलिए अपना ईमेल डाल देते हैं। तो अब हमने यहाँ पर अपना ईमेल एड्रेस डाल दिया है जो कि हमारा ईमेल एड्रेस एक्टिव है। अगर आपके पास पैन नंबर है तो यहाँ पर पैन नंबर डाल दीजिए। अगर आपका कोई पासपोर्ट है आपके पास तो यहाँ पर पासपोर्ट नंबर डाल दीजिए। पासपोर्ट भी आपके पास नहीं है तो आप इसे भी ब्लैंक छोड़ सकते हैं। उसके बाद सारा यहाँ पर भरने के बाद आप एक बार इसे चेक कर लीजिए ठीक से कि आपने पॉलिसी नंबर जो भरा है सही है नहीं, कहीं गड़बड़ तो नहीं है। इंस्टॉलमेंट प्रीमियम जो भरा है वो बिल्कुल सही है नहीं, उसे चेक कर लीजिए। डेट ऑफ बर्थ चेक कर लीजिए, अपनी जेंडर चेक कर लीजिए, मेल फीमेल जो भी है। मोबाइल नंबर एक बार चेक कर लीजिए क्योंकि इस मोबाइल नंबर का भी इस मोबाइल नंबर से ही आप रजिस्ट्रेशन करने जा रहे हैं। ईमेल अपना चेक कर लीजिए क्योंकि इस पर अभी लिंक आएगा। तो ये सारा कुछ चेक कर लीजिए। चेक करने के बाद आपने यहाँ पर नीचे ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है confirm the that the mobile number. इसका मतलब ये है कि आप आप कंफर्म है कि ये मोबाइल नंबर आपके पास ही है, आप इसे यूज करते हैं, इसी से आप रजिस्ट्रेशन इसका करना चाहते हैं। तो यदि आप कंफर्म है मोबाइल नंबर आपका यही है तो आप इसे टिक मार्क लगा के टिक मार्क लगा दीजिए। तो यहाँ पे हमने टिक मार्क लगा दिया है। उसके बाद हमने इसे प्रोसीड पर क्लिक करना है। आपने जो यहाँ पर ये प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद जो आपने ईमेल एड्रेस यहाँ पर दिया होगा उस ईमेल एड्रेस पर प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद एक लिंक सेंड किया जाएगा। जी, तो आपके पास ये ईमेल एड्रेस अभी एक्टिव होना चाहिए, चालू होना चाहिए और आपके पास ये अवेलेबल होना चाहिए। तो सारा कुछ भरने के बाद यहाँ पर हमने एक बार चेक कर लिया है। आप एक बार चेक कर लीजिएगा। चेक करने के बाद टिक मार्क लगाकर यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक कर दीजिए। तो चलिए यहाँ से प्रोसीड पर क्लिक कर देते हैं। तो फ्रेंड प्रोसीड पर क्लिक करते ही आपके जो ईमेल एड्रेस आपने डाला है रजिस्ट्रेशन के लिए उस ईमेल एड्रेस पर आपको यहाँ पर एक मेल मेल सेंड किया गया है। उस मेल में आपको एक ओटीपी लिंक सेंड किया गया है। यहाँ पर लिखा है कि आपका जो साइन अप करने का प्रोसेस प्रोसेस है उसको कंप्लीट करने के लिए आपने इस लिंक पर क्लिक कर कर इसे वेरीफाई करना है कि आपने जो ईमेल एड्रेस दिया है वो ईमेल एड्रेस आपका है या नहीं।
तो इसे वेरीफाई करने के लिए आपको यहाँ पर लिंक पर क्लिक करना होगा। उससे पहले आपको बता देते हैं कि यहाँ पर नीचे इस लिंक के लिखा हुआ है कि please note that email link is valid for three days, यानी कि ये लिंक केवल तीन दिन तक ही वैलिड है। उसके बाद आप इस लिंक का यूज नहीं कर सकते हैं। तो आपने तीन दिन के अंदर अंदर ही इसका साइन अप का जो प्रोसेस है इस लिंक पर क्लिक कर कर कंप्लीट कर लेना है। तो आप अपना ईमेल बॉक्स चेक करेंगे, इसके बाद प्रोसेस पर क्लिक करने के बाद वहाँ पर ये मेल आ गया होगा। इस लिंक पर क्लिक कर कर अपना जो प्रोसेस है साइन अप का उसे कंप्लीट कर लीजिए। इस लिंक पर क्लिक करे बिना आपका प्रोसेस कंप्लीट नहीं होगा। तो इसे वेरीफाई करने के लिए आप लिंक पर क्लिक करिए। तो चलिए यहाँ से लिंक पर क्लिक कर देते हैं। तो फ्रेंड, लिंक पर क्लिक करते ही जो हमारे पास ईमेल में लिंक आया उस लिंक पर क्लिक करते ही आपका अकाउंट यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं लिखा हुआ है वेरीफाई your account. इस तरीके से आपके पास जो भी लिंक सेंड किया गया है आपके ईमेल एड्रेस पर, उस लिंक पर आपको तीन दिन के अंदर अंदर क्लिक कर कर इस अकाउंट को वेरीफाई कर लेना है। अपना जो साइन अप का प्रोसेस है उसको कंप्लीट कर लेना है। यदि आप तीन दिन के अंदर इस लिंक पर क्लिक नहीं करते हैं तो आपका ये लिंक एक्सपायर हो जाएगा, फिर आपको सारा प्रोसेस दोबारा से करना पड़ेगा। तो इस लिंक पर क्लिक करे बिना, इसे वेरीफाई करे बिना आप LIC of India में के पोर्टल में जाकर अपना रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते हैं, अपना अकाउंट क्रिएट नहीं कर सकते हैं। तो हमने लिंक पर क्लिक कर कर अपना अकाउंट वेरीफाई कर लिया है। तो यहाँ पर लिखा आ गया है वेरीफाई your account. उसके बाद नीचे ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है बैक टू लॉगिन। अब आप लॉगिन करने के लिए वापस जा सकते हैं। तो लेकिन आपने जैसे ही इस लिंक पर क्लिक किया, आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया गया होगा इस लिंक पर क्लिक करते ही, और बाकायदा आपने जो ईमेल एड्रेस दिया हुआ है उसके ऊपर भी आपको एक ओटीपी सेंड किया होगा। ये ओटीपी एक पासवर्ड है, एक पिन है छः नंबर का। उस पिन को आपको यहाँ पर इसे लॉगिन करने के लिए डालना ज़रूरी है, जो कि नेक्स्ट स्टेप में आपको करना होगा। तो चलिए आपको दिखाते हैं कि वो पासवर्ड कहाँ पर है जो कि हमें सेंड किया गया है, क्योंकि उसको डाले बिना आप फर्स्ट टाइम लॉगिन नहीं कर सकते हैं। इसके बाद आप जब भी साइन इसमें लॉगिन करेंगे इस LIC of India की वेबसाइट पर जाकर, तो आपको इस तरीके किसी भी पिन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन फर्स्ट टाइम आपको ये रजिस्ट्रेशन करने के लिए उस पिन को डालना ज़रूरी है, जो कि अभी आपके ईमेल और मोबाइल नंबर पर सेंड किया गया होगा। तो आप अपने ईमेल पर चेक करिए, एक वहाँ पर पासवर्ड आया होगा। चलिए चेक करते हैं। तो लीजिए, हमने यहाँ पर अपना ईमेल ओपन कर लिया है। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है dear sir Suresh Kumar Sharma, यहाँ पर your one time password OTP send कर दिया गया है, जो कि छः नंबर का है। इसी तरीके से आपके मोबाइल पर भी आया होगा और आपके ईमेल पर भी आया होगा। तो ईमेल से आप इस पासवर्ड को ले आकर आपने लॉगिन के लिए फ़र्स्ट टाइम इसे डालना है। इसके बिना भी आप लॉगिन नहीं कर सकते हैं, यानी अपना आपका जो रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस है वो कंप्लीट इस पासवर्ड के बिना भी नहीं होगा। तो बहुत से लोगों को प्रॉब्लम आती है कि उनके मोबाइल पर वो ओटीपी नहीं आया है। वो मोबाइल पर ओटीपी आने के साथ साथ आपके जो ईमेल दिया होता है, ईमेल एड्रेस पर भी वो ओटीपी आया होता है, जिस तरीके से यहाँ पर ये ओटीपी आया हुआ है।
अब यहाँ पर आपने ध्यान रखना है कि इस ओटीपी को आपने जब आपने इस उस लिंक पर, ईमेल के लिंक पर क्लिक किया अपना अकाउंट वेरीफाई करने के लिए, तब उसके बाद ये केवल 15 मिनट तक ये ओटीपी वर्क करता है। 15 मिनट के बाद ये ओटीपी बेकार हो जाता है। तो कई लोग अकाउंट रजिस्ट्रेशन करते हैं, अकाउंट क्रिएट करते हैं, लेकिन 15 मिनट का टाइम निकल जाता है, फिर ये ओटीपी डालते हैं तो उनका रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो पाता है। तो आपने 15 मिनट के अंदर अंदर इस प्रोसेस को कंप्लीट कर लेना है और इस ओटीपी को आपने उसमें डाल देना है फर्स्ट टाइम। चलिए आपको दिखाते हैं कहाँ पर आपने डालना है। तो यहाँ से ओटीपी को कॉपी कर लेंगे। तो यहाँ से ओटीपी हमने कॉपी कर लिया है। इस ओटीपी के बाद आपने यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करना है। आप यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो हमें एक पासवर्ड क्रिएट करने को कहा जाएगा अपना फर्स्ट टाइम। तो उस पासवर्ड को क्रिएट करने के लिए आपको जो ये ओटीपी दिया गया है, इस ओटीपी को जो हमने अभी कॉपी किया है, इसको वहाँ पर पेस्ट करना होगा, तभी आप अपना पासवर्ड फर्स्ट टाइम क्रिएट कर पाएंगे। तो चलिए अब यहाँ से लॉगिन पर क्लिक कर देते हैं और अपना पासवर्ड क्रिएट कर लेते हैं। तो जैसे ही लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये ऑप्शन आ जाएगा कि यहाँ पर आपने अपना ओटीपी डालना है। यहाँ पर आपको दिखा रहा है कि आपने अपना जो छः अंकों का ओटीपी ईमेल पर भेजा गया है या फिर आपके मोबाइल नंबर पर सेंड किया गया है, उस छः अंकों के ओटीपी को आपने यहाँ पर इंटर करना है। इंटर करने के बाद नीचे आपने एक अपना पासवर्ड क्रिएट करना है, जिस पासवर्ड से आप हमेशा LIC of India की वेबसाइट पर जाकर अपने अकाउंट को लॉगिन कर पाएंगे। तो आपने इस ओटीपी को डाले बिना आप पासवर्ड को क्रिएट नहीं कर सकते हैं। तो ऐसी भी प्रॉब्लम बहुत सारे लोगों को आती है कि वो ओटीपी नहीं डालते हैं और लॉगिन करने की कोशिश करते हैं। तो फर्स्ट टाइम आपको ओटीपी डाले बिना इस रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस कंप्लीट नहीं कर सकते हैं। ओटीपी डालकर ही आप अपने पासवर्ड को आपको क्रिएट करना होगा। तो यहाँ पर अपना ओटीपी डाल दीजिए। ओटीपी डालने के बाद आपने नीचे अपना पासवर्ड क्रिएट करना है और जो भी पासवर्ड आप यहाँ पर इंटर करेंगे उस पासवर्ड को आपने नीचे कंफर्म कर ज़रूर करना है। यानी सेम पासवर्ड आपने थर्ड वाले ऑप्शन में कंफर्म न्यू पासवर्ड पर डालकर उसको डाल देना है। तो अब आपको बता देते हैं कि पासवर्ड किस तरीके से क्रिएट करना है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को पासवर्ड क्रिएट करने में बहुत सी प्रॉब्लम होती है। तो पासवर्ड कर, क्रिएट करने के लिए आपने यहाँ पर नीचे आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आपका जो पासवर्ड आप क्रिएट करेंगे वो कम से कम छः अंकों का होना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा उसके अंदर सिक्सटीन अंक क्रिएट कैरेक्टर्स होने चाहिए। यानी कि छः से लेके सोलह तक के बीच में आपको पासवर्ड क्रिएट करना है। छः से सोलह तक के कैरेक्टर्स के बीच में आपको पासवर्ड क्रिएट करना है। अब आपको बता देते हैं पासवर्ड आपको कैसे क्रिएट करना होता है। इसमें पासवर्ड क्रिएट करने की कुछ शर्तें हैं, नीचे यहाँ पर बताई गई हैं, कुछ इसकी गाइडलाइंस हैं जो कि नीचे दी गई हैं कि आपको जो ये जो भी पासवर्ड आप क्रिएट करते हैं उसके अंदर आप पासवर्ड को कुछ इस तरीके से क्रिएट करिए कि उसके अंदर जो पहला आप अक्षर डालेंगे ए बी सी डी का, तो वो आपको बड़े में डालना है, उसके बाद आप स्मॉल में डालिए और कुछ आपको इसमें स्पेशल कैरेक्टर भी डालने हैं, जैसे कि आप प्लस डाल सकते हैं, स्टार डाल सकते हैं या फिर कोई सिंबल डाल सकते हैं। कोई भी सिंबल वगैरह डालकर आपको एक स्पेशल कैरेक्टर डालना है, एक कैपिटल में लिखना है, बाकी शॉर्ट में लिखना है आपको। तो इस तरीके से आपको सारा मिक्स करके एक यूनिक सा पासवर्ड क्रिएट करना है ताकि उस पासवर्ड को कोई भी हैक ना कर सके, उसे कोई चोरी ना कर सके।
तो इस तरीके से आपने अपना पासवर्ड क्रिएट करना है। आपने एक कैपिटल में उसमें वर्ड ज़रूर डालना है, स्मॉल में ज़रूर कैरेक्टर उसमें टाइप करने हैं, उसके बाद सिंबल ज़रूर डालना है। इस तरीके से पासवर्ड क्रिएट करना है। बहुत से लोग मुझसे नीचे कमेंट करके पूछते हैं कि सर पासवर्ड क्रिएट नहीं हो पा रहा है, तो यहाँ पर आप सारा कुछ पढ़ सकते हैं। इस तरीके से आपने स्पेशल अपना एक पासवर्ड क्रिएट करना है। पासवर्ड क्रिएट करने के बाद इसे सबमिट कर देंगे आप, तो आपने जो ओटीपी डाला है, पासवर्ड न्यू पासवर्ड क्रिएट किया है, वो आपका सबमिट हो जाएगा यहाँ पर LIC of India की वेबसाइट पर। तो उसके बाद आप लॉगिन करने के लिए इस पासवर्ड का यूज कर सकते हैं। आगे से अगली बार से नेक्स्ट टाइम आपको किसी भी ओटीपी या पिन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अब हमने यहाँ पर पासवर्ड क्रिएट कर लिया है और सबमिट पर क्लिक कर देते हैं। सबमिट पर क्लिक करने के बाद हमने अपना सारा का सारा प्रोसेस कंप्लीट कर लिया है, यानी कि हमने LIC of India की वेबसाइट पर अपना रजिस्ट्रेशन कर लिया है और अपना एक अकाउंट क्रिएट कर लिया है। अब हमें कुछ नहीं करना है, हमें हम कभी भी जाकर LIC of India की वेबसाइट पर अपना लॉगिन कर कर उसमें अपनी lic का सारा का सारा status, lic की सारी की सारी जानकारी हासिल कर सकते हैं। अपनी वाइफ की, अपने बच्चों की पॉलिसीज उसके अंदर ऐड कर कर उनकी भी सारी की सारा स्टेटस चेक कर सकते हैं। उनका प्रीमियम, लोन, जो भी कुछ लिया दिया गया उसमें सारे की सारी जानकारी इस अकाउंट के अंदर ही हम देख सकते हैं और वहाँ से निकाल सकते हैं। तो आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल अब आपने सारा का सारा प्रोसेस कंप्लीट कर लिया है, अपना अकाउंट भी क्रिएट कर लिया है। अब आपको फिर से LIC of India की वेबसाइट पर जाना है, जैसे कि अब हम आ चुके हैं। फिर से आपने यहाँ पर थर्ड वाला ऑप्शन है कस्टमर पोर्टल का, इस पर क्लिक करना है। तो चलिए यहाँ से कस्टमर पोर्टल पर क्लिक करते हैं और यहाँ से साइन इन कर लेते हैं। तो कस्टमर पोर्टल पर हम क्लिक कर देंगे। तो अब हमारे सामने ये फिर से नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो अब यहाँ पर फिर से वही दो ऑप्शन है, न्यू यूज़र और रजिस्टर्ड यूज़र का। लेकिन अब हम अपना न्यू यूज़र का रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर चुके हैं, तो अब हम हो गए हैं एक रजिस्टर्ड यूज़र। तो यहाँ पर रजिस्टर्ड यूज़र पर क्लिक कर देंगे। तो रजिस्टर्ड यूज़र पर क्लिक करने के बाद आपके सामने फिर से ये चार ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पर अब हमने थर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, रजिस्टर्ड पोर्टल यूज़र पर। तो चलिए यहाँ से रजिस्टर्ड पोर्टल यूज़र पर क्लिक कर देते हैं। अब रजिस्टर्ड पोर्टल यूज़र पर क्लिक करने के बाद आपके सामने लॉगिन का इस तरीके से ऑप्शन आ जाएगा, जो कि हर बार आपके साम-, आपके सामने ये आया करेगा जब भी आप इसमें लॉगिन करेंगे। तो अब आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है, सिंपल यहाँ पर लॉगिन, लॉगिन एज कस्टमर का अपना जो यूज़र आईडी है वो डालना है, ईमेल या मोबाइल नंबर, आपने जो भी रजिस्ट्रेशन में ईमेल या मोबाइल नंबर दिया था वो यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद आपने नीचे अपना पासवर्ड जो क्रिएट किया था, क्रिएट करके सबमिट किया था, वो डालकर ओटीपी डालकर उस पासवर्ड को आपने हमेशा ध्यान रखना है। जो यूनिक पासवर्ड आपने क्रिएट किया था वो पासवर्ड नीचे डालना है। और डेट ऑफ बर्थ जो भी आपने डाली है अपनी रजिस्ट्रेशन करते समय, वो डेट ऑफ बर्थ आपने हमेशा यहाँ पर डालनी है। तो इस तरीके से आप तीन चीज़ें डालकर कभी भी इसके अंदर लॉगिन कर सकते हैं। हमेशा आपको यही तीन चीज़ें डालकर यहाँ पर लॉगिन करना होगा, आपका यूज़र आईडी, आपका पासवर्ड और डेट ऑफ बर्थ। और ये तीनों चीज़ें आप अपने पास संभाल कर कहीं लिख कर रख लीजिए, हर बार इसी से आप लॉगिन इसमें कर पाएंगे। तो चलिए यहाँ पर आपको लॉगिन कर कर दिखा देते हैं।
तो चलिए अब हमने यहाँ पर अपना सारा का सारा कुछ डाल दिया है, अपना यूज़र आईडी डाल दिया है, अपना अपना पासवर्ड डाल दिया है इसके अंदर और अपना डेट ऑफ बर्थ भी यहाँ पर डाल दिया है। उसके बाद हम साइन इन पर क्लिक कर लेंगे। इसी तरीके से अपना अपना यूज़र यूज़र आईडी डाल देना है, अपना डेट ऑफ बर्थ डाल देना है, अपना अपना पासवर्ड डाल देना है। पासवर्ड डालने के बाद आप साइन इन पर क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पर साइन इन हो जाएगा। तो चलिए अब यहाँ से साइन इन पर क्लिक कर देते हैं और इसमें साइन इन कर लेते हैं। आप जैसे ही साइन इन पर क्लिक करेंगे तो आप अपने LIC of India के अकाउंट में आ जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका LIC of India का इस तरीके से हमारा अकाउंट ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपकी सारी की सारी सेल्फ की जितनी भी पॉलिसीज़ है वो होंगी। उसके बाद आप यहाँ पर आपकी वाइफ की पॉलिसीज ऐड कर सकते हैं, अपने Children's की पॉलिसीज ऐड कर सकते हैं। बाकी जितनी भी LIC of India की सर्विसेज हैं इसके अंदर जो आपको मिलती हैं सुविधाएं वो सारी की सारी आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। जैसे कि बेसिक सर्विसेज हैं, ऑनलाइन पेमेंट्स की सर्विसेज हैं, प्रीमियर सर्विसेज हैं, इन सब के बारे में हमने डिटेल से वीडियो बनाए हुए हैं। उन सारे के सारे वीडियोस को आप जाकर वॉच कर सकते हैं, उनको देख सकते हैं। सारी की सारी तमाम जानकारियाँ आपको आपकी इसके अंदर मिल जाएंगी। आपकी पॉलिसी की सारी की सारी status, सारी की सारी जानकारियाँ इसमें मिल जाएंगी। आप अपनी वाइफ की, बच्चों की पॉलिसी ऐड कर कर उनकी भी यहाँ पर status, उनका प्रीमियम जमा कर सकते हैं। यहाँ पर उनके लोन वगैरह के बारे में जानकारी हासिल कर सकते हैं। जैसा कि हमने बताया, सारी की सारी इससे रिलेटेड जितनी भी जानकारियाँ हैं, इस अकाउंट से रिलेटेड सारे के सारे वीडियो हमने बनाए हुए हैं। जाकर आप उन वीडियोस को हमारी LIC की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। अब यहाँ पर आप अपनी और भी इस अकाउंट के अंदर पॉलिसीज ऐड करना चाहते हैं, अपनी वाइफ की ऐड करना चाहते हैं, बच्चों की, तो आपने यहाँ पर प्लस पर क्लिक करना है। यहाँ पर राइट साइड में ऊपर आपको प्लस का निशान दिखाई दे रहा है, प्लस पर क्लिक करेंगे आप। उसके बाद अपनी जो भी सेल्फ की पॉलिसीज़ हैं यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं। इसके इस पर क्लिक करेंगे तो आपकी वाइफ की, अपने बच्चों की पॉलिसीज़ आप ऐड कर सकते हैं। तो फ्रेंड अब बात करते हैं ज़रूरी जानकारी की, जो कि हमने आपको वीडियो को शुरू में बताया था। तो वो ज़रूरी जानकारी है कि यदि आपके अठारह साल की एज नहीं है तो आप LIC में रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते हैं, अपना अकाउंट क्रिएट नहीं कर सकते हैं। तो अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपकी अठारह साल एज होना ज़रूरी है। तो इस तरीके से आप LIC में अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, अपनी वाइफ की, अपने बच्चों की और अपनी पॉलिसी सारी की सारी ऐड कर कर उसकी सारा का सारा status, उसकी पूरी की पूरी जानकारी, यहाँ तक कि उसका प्रीमियम का भी भुगतान आप कर सकते हैं। तो LIC की और ज़्यादा बेहतरीन वीडियोस देखने के लिए आप हमारी LIC की प्लेलिस्ट जाकर वॉच कर सकते हैं। हमने इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में LIC की प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है, जिसमें जाकर आप LIC की और ज़्यादा बेहतरीन वीडियो की जानकारी भी हासिल कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पर। आपका कोई सुझाव हो तो नीचे में कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा, हम उसका जवाब जरूर देंगे। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया था तो नीचे रेड वाले सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब किया हुआ था तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं ऐसी किसी बेहतरीन जानकारी के साथ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद।